दोस्तों, अब मैं आता हूं आज के मुख्य विषय पर, जिसे मैंने कहा पावर ऑफ एलिमिनेशन। बेसिकली ये पावर ऑफ एलिमिनेशन क्या है? पावर ऑफ एलिमिनेशन, शक्ति, क्षमता, यहां पावर को आप क्षमता कह सकते हैं, एलिमिनेट करने की क्षमता। एलिमिनेट करने की क्षमता का क्या मतलब है? डेफिनेटली इसका पूरा संबंध आपके प्री एग्जामिनेशन से है, मैं उसी की बात कर रहा हूं। जहां तक मेरी जानकारी है, स्टूडेंट्स से जो मेरी बात हुई है, और मैं स्टूडेंट्स जो सफल हो जाते हैं उनको लगातार सुनता भी रहता हूं, बातचीत भी करता रहता हूं। मैंने ये पाया है फ्रेंड्स कि प्री एग्जामिनेशन में अगर आपको सफल होना है तो पावर ऑफ एलिमिनेशन का होना जरूरी है, मस्ट है, अनिवार्य है। क्योंकि जो भी स्टूडेंट सफल हो रहे हैं प्री एग्जामिनेशन में, और यहां तक कि बाद में जाकर के मेंस में भी वो बहुत अच्छी पोजीशन लाते हैं, उनका भी कहना है कि प्री में वे सीधे सीधे मैक्सिमम 40% क्वेश्चंस सॉल्व कर पाते हैं, मैक्सिमम 40% क्वेश्चन। हालांकि उसमें कुछ लोगों ने 45% तक की बात कही है मैक्सिमम। अब ये बात अलग है कि फिलहाल तो जो स्कोर है, अगर इतना आप सीधे मार्क्स स्कोर कर लेते हैं तो आप सिलेक्शन लिस्ट में शामिल हो जाएंगे। लेकिन सवाल ये होता है कि वो केवल इतने ही तो सॉल्व नहीं करते, ऐसा तो नहीं तो बाकी को बिल्कुल छोड़ देते हैं, नहीं, बाकी भी वो सॉल्व करते हैं। उसमें से कुछ सही हो जाते हैं, कुछ गलत हो जाते हैं, कुल मिलाकर के यह है कि वो सफल हो जाते हैं। इसके जरिए जो मैं स्थापित करना चाह रहा हूं, जो आपको बताना चाह रहा हूं, वो सिर्फ इतना कि अगर आप सोचेंगे, मान लीजिए कि इस बार का जो प्रतिशत आएगा, अभी जो एग्जाम आगे चल करके होने वाला है, 55%, कट ऑफ मार्क्स 55% है, तो अगर आप ये सोचेंगे, या 50% है या 45% है, अगर आप ये सोचेंगे कि नहीं मैं इतने ही सॉल्व करूंगा बस, और बिल्कुल सही सही सॉल्व करूंगा, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो मुझे लगता है कि शायद आपकी यह नीति काम नहीं करेगी, कारगर नहीं होगी। बड़ों बड़ों की नीतियां इस तरह की कारगर नहीं हुई हैं। तब फिर आपके पास उपाय क्या रह जाता है? उसी उपाय को मैंने यहां पावर ऑफ एलिमिनेशन का नाम दिया है। यानी कि आपको अपने अंदर एक ऐसी क्षमता विकसित करनी पड़ेगी कि आप जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं उन चार ऑप्शन में ज्यादा से ज्यादा ऑप्शन को एलिमिनेट कर सके। देखिए, अगर आपको उत्तर बिल्कुल सही मालूम है तब तो आप निशान लगा देंगे, बात खत्म हो गई। लेकिन ऐसा आप कितनों के साथ कर सकेंगे, यह एक सोचने की बात है।
आपको बहुत ज़्यादा आशावादी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा उत्साही भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा निराशावादी भी नहीं होना चाहिए, निरुत्साहित भी नहीं होना चाहिए। जब भी कोई प्रतियोगी परीक्षा होती है या कोई भी कंपटीशन होता है, चाहे वो खेल ही क्यों ना हो, तो आपको एक स्ट्रेटजी लेके चलनी पड़ती है। और स्ट्रेटजी के दो भाग होते हैं। पहली वह कि आप अपने को समझें कि आपको कैसी तैयारी करनी है, लेकिन आपकी जो समझ है वो केवल अपनी तक ही सीमित नहीं होनी चाहिए। जिससे आपकी प्रतियोगिता है, जो विरोधी टीम है, उसकी स्ट्रेटजी के बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए कि उसकी रणनीति क्या होगी, वो किस तरह से तैयारी कर रहा है, उसकी क्या क्षमताएँ हैं, और उसके आधार पर फिर आप अपनी क्षमताओं को बढ़ाते हैं, परिवर्तित करते हैं। तो अभी जो मैंने आपसे बात कही है उसे आप विरोधी टीम की रणनीति कह सकते हैं या उसकी क्षमता कह सकते हैं कि वे भी मुश्किल से 40% क्वेश्चंस ही डायरेक्ट सॉल्व कर पाते हैं। अब मान लीजिए कि चलिए हम 50% स्कोर की बात करते हैं, तब ये जो 10% जो और स्कोर होगा ये कहां से होगा, ये आप कहां से लाएंगे? क्योंकि अगर आप बिल्कुल छोड़ करके आ जाएंगे तो याद रखिए कि अगर आपने 40 सॉल्व किए हैं तो इस गलतफहमी में मत रहिए कि 40 के 40 सही होंगे। हो सकता है कि इसमें दो चार गलत हो जाएं, फिर तो आपका स्कोर और कम हो जाएगा, बिल्कुल बाहर ही हो गए। और अगर 40 के 40 सही हो गए तब भी आप ये मत मान करके चलिए कि आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। अगर कट ऑफ मार्क्स ज्यादा हुए तो। तो इसका हल क्या है? तो दोस्तों इसका जो हल है वो पावर ऑफ एलिमिनेशन में है, यानी कि आपको उन प्रश्नों को भी सॉल्व करना ही चाहिए, या यूं कह लीजिए कि करना ही पड़ेगा, जिनके बारे में आप डायरेक्ट नहीं जानते हैं, लेकिन पावर ऑफ एलिमिनेशन के जरिए आप वहां तक पहुंच सकते हैं, आप बाकायदे सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं। हाँ, ये बात अलग है कि इस पहुंचने के प्रोसेस में हो सकता है कि कुछ उत्तर आपके गलत हो जाएं, बिल्कुल इस बारे में पूरी संभावना बनी रहती है और उससे आपको डरने की जरूरत भी नहीं है। उसका बड़ा एक अच्छा सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, आगे चल करके मैं आप लोगों से इसके बारे में भी बात करूंगा, लेकिन आपको सॉल्व तो करने पड़ेंगे। तो जब आपको सॉल्व करना है तो सीधी सी बात है कि आपको अपने अंदर पावर ऑफ एलिमिनेशन को डेवलप करना पड़ेगा। देखिए, एलिमिनेशन ऐसे ही नहीं हो जाता है कि ठीक है ये नहीं होगा ये नहीं होगा। आप जो एलिमिनेशन कर रहे हैं, आप जिन उत्तरों को नकार रहे हैं कि नहीं ये नहीं हो सकता ये नहीं हो सकता, उसके पीछे बाकायदे तर्क होने चाहिए, आपकी समझ होनी चाहिए।
ये समझ कैसे होगी, वो तर्क कहाँ से आएंगे, किन किन टूल्स को लेकर के आप ऐसा कर सकते हैं। डेफिनेटली मैंने अब निश्चय किया है कि बीच बीच में मैं इन बिंदुओं पर आप सबसे थोड़ी बहुत चर्चा करता रहूंगा ताकि इस बारे में आपकी क्षमता जब एग्जाम तक आप पहुंचें तब तक बेहतर हो सके। और मैं चाहूंगा कि इसके बारे में यदि आपके मन में कोई प्रश्न हो तो प्लीज़ आप जरिए मुझे बताएं ताकि उन्हें भी मैं इसमें शामिल कर सकूं। तो दोस्तों, फिलहाल मुख्य विषय के बारे में बस इतना ही।